किसान भायो पढ़नाम आज आपको बताऊंगा अर्भी की खेती के बारे में किसान भायो आज अर्भी के बारे में स्टेप बाई स्टेप जानकारी देने वाला हूँ आप वीडियो को अंतक अश्य देखें किसन भायू जैसा है कि आप एक किसान अपने खेतों में हल चलाता हूँ और नजरा रहा है उसके बाद खेत की जुताई करने के बाद इसको संतल किया गया संतल करने के बाद इसमें मेड़ बनाये गए मेड़ों में सिचाई कर दी गई सिचाई करने के बाद मिटी फूल जाने लगल untuk pengukhbaasb power कि उसके बाद मेड़ बनाने के बाद जब या मेड़ सूक गया दो दिनों के बाद उसके बाद बीच बीच में चोटा चोटाफा गड़्धा खोड़ दिया जाता गड़्धा खोदनेक बाद इसमें गोचूँवार कंपोस्ट खाद मिलाकर छोड़ा धोड़ा करें सोजोग्राम कियाशपास परते गढधे में आप कंपोस्ट खाद डाल सकते हैं उसके बाद इसमें यूरिया, डीयपि, पोटास और सिंगल सुपरफासपेज मिलाने के बाद थोड़ा धोड़ा थोड़ा इसमें परते गढ़े में डाल दिया जाता है उसके बाद आवसकता नुसर आप डाल सकते हैं किसान भाईयों उसके बाद परते गढ़े में एक एक अरवी का कंद आप डाल कर इसको भर सकते हैं डाल कर इसको मिट्टी को बराबर कर दें मिट्टी को बराबर करने के बाद किसा कर दें सिच्चाय करने के बाद किसान भाई करने के बाद किसान भायों आप देखेंगे कि आपके खहेत में पंदरा से 20 दिन LIKE अगर BFF cloth करने के बाद इसमें खरपतवार नश्ट कर दे या कवार दे या कुदाल के माध्यां से इसको सफाई कर दे खरपतवार निकालने के बाद इसमें आप किसान भाई आप यूरिया देकर इसकी सिचाई भी कर सकते हैं सिचाई करने के बाद करीब देड़ महिने बाद इसमें मिट्टी की गुड़ाई करकी इसमें मिट्टी चड़ाया जा सकता है किसकी सान भाई यूरियो मेरे वीडियो को आंत तक देखने के लिए धैने बाद